Hello students, great morning all of you. कल हमने अपने पार्ट तीन रज्जी का शौक में पढ़ा कि रज्जी बाग में आम को तोड़ता है तो बाग का माली रज्जी को पकड़ने के लिए दौड़ता है। इसी बीच रज्जी मिट्टी की गोली माली पर चला देता है। वह मिट्टी की गोली माली के कान को छूती हुई निकल जाती है। इन्हीं सभी शरारतों से रज्जी के माता-पिता काफ़ी परेशान हो जाते हैं और स्कूल के प्रधानाचार्य जी के पास जाते हैं। तो चलिए आज हम अपने पाठ में आगे पढ़ते हैं। देखिए, सुगंधा उसकी कक्षा में पढ़ती थी। वह अपना काम अच्छी तरह करती थी। रज्जी ने उससे कॉपी मांगी, किंतु उसने नहीं दी। रज्जी ने मध्यावकाश, ये देखिए एक शब्द हमारे सामने, मध्यावकाश, जिसका अर्थ होता है आधी समय की छुट्टी, समय की छुट्टी, जैसे आप सभी का ब्रेक होता है ना। ओके, आगे देखिए आप। के समय रबड़ का एक बिच्छू इस तरह से उछाला कि वह सीधा सुगंधा के सिर पर गिरा। जैसा कि आप पिक्चर में देखिए, यहाँ पे ये जो बिच्छू है ये सीधा सुगंधा के सिर पर गिरा हुआ है। तो इसके बाद क्या करती है सुगंधा, देखिए वह चीख पड़ी। उधर रज्जी कक्षा से बाहर निकल गया। रज्जी ने इन कारनामों, अब एक और शब्द आया हमारे सामने, कारनामों मीन्स किए गए कार्य, किए गए कार्य से उसके माता-पिता काफी परेशान थे। रोज रज्जी की तरह-तरह की शिकायतें आया करती, कभी माली से, कभी पड़ोसी से, कभी स्कूल से। पढ़ाई में भी रज्जी का ध्यान न लगता। उसके माता-पिता को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें। उन्होंने रज्जी के स्कूल जाकर समाधान, एक शब्द है देखिए समाधान, जिसका अर्थ होता है हल, ढूँढने का निश्चय किया। अगले दिन वे स्कूल के प्रधानाचार्य जी के पास पहुँचे। रज्जी की हर रोज की शैतानी और निशाना लगाने की सारी बातें उन्होंने उन्हें बताई। प्रधानाचार्य जी ने रज्जी की कक्षा अध्यापिका से कुछ बातचीत की वे कुछ सोचते हुए बोले, मुझे पूरा विश्वास है कि आज के बाद रज्जी के व्यवहार में बदलाव आएगा। आप उसकी शैतानियों से परेशान नहीं होंगे। मैं समझ गया हूँ कि मुझे क्या करना है। आप सब निश्चिंत होकर घर जाएं। अब आगे देखिए, रज्जी के माता-पिता को थोड़े ही दिनों में उसमें कुछ बदलाव नजर आया। अब रज्जी बहुत कम शरारतें करता, उसकी कोई शिकायत भी न आती। माता-पिता के लिए यह किसी चमत्कार, चमत्कार का अर्थ होता है आश्चर्य, मीन्स अचरज। पहले तो वो इतनी शरारतें करता था, अब एकदम से उसमें इतना चेंज आ गया तो उसके पेरेंट्स को क्या हुआ, आश्चर्य हुआ। उनके लिए चमत्कार से कम नहीं था। इसका पता लगाने के लिए वे दोबारा विद्यालय गए, प्रधानाचार्य जी से मिले। उन्होंने पूछा, क्या अभी भी रज्जी की शिकायतें आ रही हैं?
आई होप जो आज हमने पढ़ा है वो आपको समझ आ गया होगा। आपने पाठ को दो बार रीड करना है और समझना है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।